Now the next one is mental development. Physical education का ऑब्जेक्टिव्स में जो सेकंड वन है वो है मेंटल डेवलपमेंट। हमारा मेंटली uh, कैसे डेवलप करता है फिजिकल एजुकेशन में। Okay, so this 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 development is related with positive thoughts, ideas, behaviour, attitude, conduct and response. ये कैसे डेवलप करता है हमको? So uh, this objective is develop our uh, mental development like uh, uh, related our positive thought. अगर आप देखो यहाँ पे पॉजिटिव थॉट्स, पॉजिटिव थॉट्स कैसे होते हैं, आप एक देखोगे अगर एक प्लेयर है, अगर वो एक स्पोर्ट्स पर्सन है, तो उसके अंदर ना चाहते हुए भी वो अपने अंदर नेगेटिव थॉट्स नहीं ला सकता है, वो अपने अंदर सिर्फ पॉजिटिव थॉट्स ही लाता है और वो तब तक उस पॉजिटिव थॉट्स को अपने पास रखता है जब तक मैच का एंडिंग ना हो जाए, तब तक वो मैच लूज़ ना कर जाए, तब तक वो पॉजिटिव थॉट्स के साथ ही हमेशा रहते हैं और अपने प्लेयर्स को, अपने टीम मेंबर्स को इसी पॉजिटिव थॉट्स के साथ में उन्हें मोटिवेट करते रहते हैं। उनके वो ना चाहते हुए भी वो अपने अंदर नेगेटिव थॉट्स को नहीं ला सकते हैं। ओके, सो पॉजिटिव थॉट्स जो है वो अपने माइंड में लेके आते हैं। अगर इनफैक्ट अगर आप देखो महेंद्र सिंह धोनी को देखो आप, तो वो लास्ट मोमेंट पे भी वो अपने अंदर इसी पॉजिटिव थॉट्स के साथ में रहता है, इसी उम्मीद से रहता है वो कि आ, नहीं कुछ आ, कुछ चेंजेस हो सकता है या फिर कुछ हम जीत सकते हैं या फिर कुछ भी हो सकता है। अगर वो अपने अंदर पहले ही नेगेटिव थॉट्स ले लेके आएगा तो उसके जो टीम मेंबर्स होंगे, जो और भी लोग होंगे, वो उनकी होप क्या हो जाएगी, वो डाउन होती रहेगी, वो धीरे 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 ख़त्म होती रहेगी। सी अगर आप क्रिकेट में देखोगे, अगर आप क्रिकेट में देख रहे हो वहाँ पे एक बॉलर है, उसके रन बहुत ज़्यादा पिट रहा है, वो बहुत ज़्यादा रन दे रहा है, तो अगर आप उसको बोल दोगे कि हाँ उसे आप मोटिवेट नहीं करो, उसे पॉजिटिव थॉट्स नहीं दोगे आप, तो क्या होगा, उसकी होप क्या होती जाएगी, वो धीरे धीरे कम होती जाएगी। सो मेंटली डेवलपमेंट में हमें जो उसकी थॉट्स होती है, जो उसकी पॉजिटिव थॉट्स को हमें देनी पड़ती है, उसे हमें मोटिवेट करना करना पड़ता है, ना चाहते हुए हमें उसे मोटिवेट करना पड़ता है, नहीं we can do best. Okay, so यहाँ पे हमें पॉजिटिव थॉट नहीं चाहते हुए भी हमें पॉजिटिव थॉट को अपने माइंड में लाना पड़ता है। ओके, सो हमें नए नए आइडियाज़, हमें हमारी जो आइडियाज़ होती है, हमें नए नए आइडियाज़ जो है आ, आ, करने पड़ते हैं अपने मैचेस को लेके या फिर कुछ भी लेके। सपोज आप मैच खेल रहे हो, आप क्रिकेट खेल रहे हो, आपका बॉलर है जो उस टाइम पे रन बहुत ज़्यादा दे रहा है, तो आप उसे क्या करोगे उस टाइम पे, आपके माइंड में क्या आएगी, क्रिएटिविटीज़ आएंगी कि आप इसे थोड़ा सा रेस्ट दो या फिर चेंज करो, किसी और मैचेस में है तो प्लेयर को चेंज किया जा सकता है। तो आपके मन में क्या आएंगे, नए नए आइडियाज़ आएंगे, तो आप या तो उस प्लेयर को चेंज कर लो, उसे ब्रेक दे दो या फिर कुछ भी हो जाए, कुछ कुछ भी हो सकता है ना। सो आपको क्या करना है उसमें, आपके माइंड में नई नई क्रिएटिविटीज चीज़ें आती हैं, आप ऐसा करो ऐसा करो, मैच हम हार गए तो हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है उसे बेस्ट करने के लिए, उसे बेटर बनाने के लिए, तो आपके मन में क्या आते हैं, आइडियाज़ डेवलप करता है वो। ओके, सो बिहेवियर, बिहेवियर क्या है, मैंने आपको वीडियोस में पहले ही बता रखा है कि बिहेवियर वो होता है जो दिखाई देता है। आपका बिहेवियर दिखाई देता है। आप आप मैच हार रहे हो, मैच जीत रहे हो और आप सडनली एग्रेशन में हो ग्राउंड पे, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो रहे हो क्योंकि आप आ, का सिचुएशन आपका जो मेंटल है मेंटली प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है तो आप आप जो आपका जो बिहेवियर के थ्रू वो दिखने लगता है। तो आप एक मैच में एक स्पोर्ट्स स्पिरिट पर्सन में क्या होता है उसका बिहेवियर जो है वो बहुत ज़्यादा मायने रखता है। आपको उस पर अपना कंट्रोल रखना पड़ता है। लाइक आप मैचेस में हो और सडनली आप मैच हार रहे हो तो अपने बिहेवियर में चेंज लाओगे, आप कुछ भी करने लगो, आप अब्यूजिव यूज़ करने लगोगे, ओके, और या फिर कुछ भी चीज़ें आप उल्टी सीधी करने लगोगे जो दूसरों को अच्छी नहीं लगेगी और दूसरों को वो इफ़ेक्ट करेगा। तो ये हमें इस पर भी हमें अपने आप को कैसे वर्क करना चाहिए, कैसे अपने बिहेवियर को, अगर आप मैच लूज़ किए हो या फिर आपसे कोई भी चीज़ की गलती हो गई है तो आप जो है आप अपने उसे बिहेवियर में नहीं लाते, उसे बेटर करने के लिए आपको दूसरा चांस मिलता है, दूसरे मैचेस मिलते हैं करने के लिए, तो आप इसमें अपने बिहेवियर में चेंज नहीं ला सकते हो। तो ना चाहते हुए भी आपको अपने बिहेवियर को क्या करना पड़ता है, कंट्रोल करके रखना पड़ता है। ओके सो एटीट्यूड, आपका एटीट्यूड लेवल क्या है? कभी कभी आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा हो जाता है, कभी कभी आपका परफॉर्मेंस बहुत गंदा हो जाता है, उस दिन आपका दिन नहीं होता है, तो आपके एटीट्यूड में क्या शो हो रहा है, तो आप ये सारी चीज़ें कंडक्ट रिस्पॉन्स, आपको एक रिस्पॉन्सिबिलिटी कंडक्ट कराता है, या आपको आ, आपको रिस्पॉन्सिबल बनाता है कि किस तरीके से आपको रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेनी है। So there have a lot of things जो ये क्या करता है, आ, आपको मेंटली आपका डेवलप करता है। So this objective is improve our mental development. So ये जो डेवलपमेंट है, मेंटल डेवलपमेंट, ये ऑब्जेक्टिव क्या है, हमारा मेंटल डेवलप करता है। Okay, so this identity to be one's personality by good behaviour. Okay okay so the third one is social development. The third one is social development. Social development कैसा होता है? You can see here the man is a social animal and can not live with society. Man is a part of society and has to follow the rules, regulation, tradition and laws of society. Okay, so आप यहाँ पे देखिए कि man is a social animal. मानव क्या एक सामाजिक जानवर है और जो उस उस समाज के बिना वो रह ही नहीं सकता है। वो उस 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 सोसाइटी का एक पार्ट है जो उसे उसके साथ में रहना ही पड़ता है। एंड उसके जो रूल्स, रेगुलेशंस और ट्रेडिशंस होते हैं वो उस आ, और वो उन उसको क्या करना पड़ता है, वो फॉलोज करने पड़ते हैं, उन सारी चीज़ को वो फॉलो करना पड़ता है। सो ओके, और आप अगर देखें देखें इस टाइम पे तो जो हमारे जो हमारी जो सोसाइटी के लोग हैं वो एक ह्यूमन की तरह काम ही नहीं कर रहे हैं। अगर आप उनको देखे जाएँ तो उनका जो एक काम है वो आ, सच में एक आ, जानवरों के जैसे हो गया है। अगर उनका वर्क देखा जाए, वो जिस तरीके से आज के टाइम में आ, चीज़ें कर रहे हैं, अगर आप एक आज की सिचुएशंस को देखें, जैसे जैसे वो लोग आज के टाइम में चीज़ों को ख़राब कर रहे हैं तो एक एक तरीके से ये क्या करता है फ़िज़िकल फिटनेस एक हमारे सोशल को अवेयर कराता है कि नहीं, आपको आपकी सोसाइटी के साथ में रहना चाहिए, आप सोसाइटी को हेल्प करो, है ना, लॉयल रहो। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो फ़िज़िकल आपको फ़िज़िकल एजुकेशन के थ्रू जो है सोशल में लोगों को अवेयर कराया जाता है। सो, इस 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 ऑब्जेक्टिव्स ये जो हमारा सोशल डेवलपमेंट है this objectives develop the social qualities like क्या क्या क्वालिटीज़ ये डेवलप करता है like cooperative like cooperative okay so cooperative हो गया फ्रेंडशिप हो गया ओके फ्रेंडशिपनेस हो गई आपका टुगेदरनेस हो गया टुगेदरनेस हो गया ऑनेस्टी हो गई ओके ऑनेस्टी हो गई लीडरशिप हो गया लीडरशिप हो गया okay so next one is discipline आ गया। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको ये सोसाइटी में ये सारी चीज़ें जो है लोगों को अवेयर कराता है सेल्फ कॉन्फिडेंस आ जाएगा आपका। सेल्फ कॉन्फिडेंस आ जाएगा आपका, है ना? और एडजस्टमेंट आ जाएगा सिंसियरिटी और ओबीडियंस बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको सोशल डेवलपमेंट में आपको जो फ़िज़िकल एजुकेशन के थ्रू आपको हेल्प मिलती है। कोऑपरेटिव होके कैसे आपको वर्क करना है अपनी सोसाइटी में, लोगों के साथ कैसे फ्रेंडशिप रखनी है, कैसे टुगेदर होके कोई भी काम करना है, अपनी ऑनेस्टी के साथ में आपको रहना है, चीट नहीं करना है लोगों को, कैसे लीडरशिप की क्वालिटी आपको निभानी है, डिसिप्लिन के साथ आप कैसे रह सकते हो, सेल्फ कॉन्फिडेंस आपको सिखाता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो ये हमारा सोशल डेवलपमेंट करता है फ़िज़िकल एजुकेशन इन सारे इन सारी चीज़ों के थ्रू। सी अगर जो जैसे कोई भी टीम होता है वो बाहर खेलने जाता है, बाहर की रूल्स होते हैं, बाहर के कुछ ट्रेडिशंस होते हैं, बाहर के कुछ कल्चर्स होते हैं, तो वो हमारे प्लेयर्स जो होते हैं वहाँ पे ये ये सारी चीज़ें नहीं देखते हैं कि वो आ, किसी दूसरे कल्चर का है या फिर किसी अदर सोसाइटी से है। वो वहाँ पे सारे लोग क्या करते हैं, एक टुगेदर होके एक एक सारे लोग टुगेदरनेस के साथ में वो वहाँ पे सारी चीज़ें परफॉर्म करते हैं, अपना परफॉर्मेंस शो करते हैं और बहुत ही अच्छे फ्रेंडशिप शो करते हैं या फिर लीडरशिप वट जो सारी चीज़ें हो सकती है, वो सारे लोग वहाँ पे एक साथ में काम करते हैं। वो ये नहीं देखते हैं कि वो अलग कल्चर से है या अलग सोसाइटी से आया हुआ है। सो ये जो फ़िज़िकल एजुकेशन है ये हमें अवेयर कराता है चीज़ों से कि हमें ये जो सारी चीज़ें हम जो करते हैं कि वो अलग कल्चर से है या अलग सोसाइटी से परफॉर्म कर रहा है या फिर वो अलग बिलोंग कर रहा है, तो वो सारी चीज़ें ये बताता है कि नहीं, हम सारे के सारे जो हैं वही इंडियन हैं और हमें आ, सारे हमें सबको एक साथ मिलके सारी चीज़ें परफॉर्म करनी चाहिए, सारी चीज़ें हमें मिलके एक साथ में करना चाहिए। ओके।
Okay students, the fourth one is emotional development. The fourth one is emotional development. हमारा फिजिकल एजुकेशन हमें इमोशनली, uh, कैसे डेवलप करता है। सो, अगर यहाँ पे देखा जाए तो emotional are very important part, uh, for optimum development. Man's personality के लिए जो है ये ऑप्टिमम, ऑप्टिमम डेवलपमेंट है फॉर पर्सनैलिटी के लिए, इमोशनल डेवलपमेंट। ओके, सो यहाँ पे देख सकते हो आप कैसे ये इमोशनली हमें कैसे डेवलप कर, कराता है। सी इमोशंस, इमोशंस हो गया, like, love, hate, anger, jealousy, aggressiveness. Okay, so, uh, lot of things here. अगर आप यहाँ पे देखें, uh, कैसे ये हमें इमोशनली कैसे हमें, uh, स्ट्रांग बनाता है इमोशंस के मामले में। आप, आप, आप मैच परफॉर्म करने गए हो, खेलने गए हो, कुछ भी करने गए हो, तो आप वहाँ पे क्या होता है, आपका इमोशंस स्ट्रांग होता है। कैसे स्ट्रांग होता है? आप इमोशनली, uh, आपको वहाँ पे इतने चांसेस मिल जाते हैं आपको कि आपको नेक्स्ट चांस मिलता है, फिर नेक्स्ट चांस मिलता है। अगर आप मैच हार जाते हो तो आप इमोशनली वीक हो जाते हो, तो आपको वो सिखाता है कि नहीं, आपको सेकंड चांस भी मिलेगा आपको परफॉर्म करने के लिए। तो आप धीरे-धीरे क्या हो जाते हो, वहाँ पे आप इमोशनली स्ट्रांग होने लग जाते हो। आप, आपके मन के अंदर जो लाइक और हेट की भावना होती है, लव की भावना, आ, शुरू हो जाती है। आप हेट की भावनाएँ जो है वो सारी चीज़ें जो है ख़त्म होने लगती है। जेलिसी, एग्रेसिवनेस, एंगर, ये सारी चीज़ें जो धीरे-धीरे आप का ये डेवलप करता है। आप एग्रेसिव बहुत ज़्यादा हो रहे हो तो ये आपको धीरे-धीरे सिखाता है कि नहीं, आप एग्रेसिव हो तो आप मैचेस लूज़ कर सकते हो, आप अपना, अ, मेंटल डेवलपमेंट खो सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हमें, अ, फिजिकल एजुकेशन सिखाता है, हमें इमोशनली ये स्ट्रॉन्ग करता है एक तरीके से। अगर आप देखा जाए, जो मैंने यहाँ पे आपको लिख दिया है कि ये एक आपका ऑप्टिमम डेवलपमेंट करता है हमारी, अ, हमारी फिजिक्स के अंदर, हमारी, अ, फिजिक्स के अंदर ये, अ, फिजिक के अंदर जो है ये हमें, अ, बहुत ही ज़्यादा अगर देखा जाए तो हमें ऑप्टिमम डेवलपमेंट इमोशनल के थ्रू फिजिकल एजुकेशन जो है करता है। So these emotions help to active optimum progress that thus it achieve to aim. Aim को अचीव करने के लिए ये सबसे ज़्यादा ऑप्टिमम डेवलपमेंट है, ऑप्टिमम प्रोग्रेस है। ओके, सो, uh, इमोशनल डेवलपमेंट, आप मैच हार रहे हो, मैच जीत रहे हो, आप एग्रेसिव के साथ में खेल रहे हो, एंगर के साथ में खेल रहे हो, परफॉर्म कर रहे हो, तो आपको वो सारी चीज़ें सिखाता है कि अगर आप इस तरीके से करोगे, इस तरीके से अगर आप चीज़ों को हैंडल करोगे तो इन सारी चीज़ों से क्या होगा, आपको लॉस होगा। आप, अ, धीरे-धीरे क्या करोगे, चीज़ें आपके हाथ से निकलती जाएगी और आपको इन सारी चीज़ों पे, अ, इन सारी चीज़ों का पता भी नहीं चलेगा। सो धीरे-धीरे आप क्या करोगे, आप फिजिकल एजुकेशन के, अ, थ्रू आप सारी चीज़ों से क्या होते हो, अवेयर होना शुरू हो जाते हो और फिर धीरे-धीरे आप इन सारी, अ, चीज़ों पे वर्क करने लग जाते हो कि नहीं हमें इस चीज़ पे काम करना है, नहीं हमें उस चीज़ पे काम करना है। तो धीरे धीरे आप अपने आप को आइडेंटिफाई करने लगते हो कि हमें किन किन चीज़ों पे वर्क करना है। ओके सो ये क्या थे हमारे ऑब्जेक्टिव्स ऑफ फिजिकल एजुकेशन थे जो हमें आ, आ, हमें हमारे एम तक पहुंचाने के लिए like development of personality increase करने के लिए या उसे बेटर बनाने के लिए ये सारी चीज़ें हैं जो हमें धीरे धीरे क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। तो ये क्या थे हमारे OBJECTIVES OF PHYSICAL EDUCATION। Okay, so I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी।